हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपके लिए काफ़ी सारी नई चीज़ें लेकर आई हूँ। एक किलो की chocolate cake का मेजरमेंट तो मैं आपको बता ही दूँगी, पर बहुत बार कस्टमर के जो इतने सारे टर्म्स होते हैं, रिक्वायरमेंट्स होते हैं, ऐसे चाहिए वैसे नहीं चाहिए, उनको फुलफिल कैसे करें, मैंने क्या किया ये देखेंगे। कोई भी ऑर्डर आती है तो सबसे पहले मेरे दिमाग में आता है अब कौन सा टिन यूज़ करूँ। वैसे टिन की जानकारी देने वाला एक वीडियो मैंने आपके साथ लास्ट मंथ में शेयर किया था, बट वो स्पेसिफिक राउंड टिन के लिए था। पर आजकल ना मेरे बेसिक पाँच और छः इंच के राउंड टिन आराम कर रहे हैं, क्योंकि आजकल के ऑर्डर्स ना कभी किसी कस्टमर को हार्ट cake चाहिए, किसी को रेक्टेंगल, तो किसी को स्क्वायर cake चाहिए। अब हर साइज़ के शेप के टिन तो मेरे पास भी नहीं है। आज के cake के लिए मुझे सेवन बाई सेवन इंच का Square Tin चाहिए था। मेरे पास छः बाई छः का था, पर मुझे लगा फिर वो एकदम टॉल जैसा बनेगा। उसके अलावा एक छः बाई आठ इंच का रेक्टेंगल है मेरे पास, मैंने सोचा था उसमें मैनेज कर लूँगी, पर नहीं हो रहा था। तो टिन के लिए आसपास के सारे दुकान मैंने छान मारे, पर सेवन बाय सेवन इंच का टिन मुझे नहीं मिल पाया। तो ये देखिए, आज मैंने ना इस लोफ टिन से ही काम चलाया है। साढ़े तीन बाई साढ़े सात इंच का है ये। तो इसे रेडी करके अब बैटर बनाने के लिए काफ़ी सारा प्रीमिक्स आज मैंने यूज़ किया है। जनरली वन के जी के cake के लिए ना वह तीन सौ दस, तीन सौ बीस ग्राम प्रीमिक्स लो तो भी चल जाता है, पर कस्टमर को इस cake में ना क्रीम चॉकलेट बहुत कम चाहिए था। तो अब क्रीम चॉकलेट अगर कम करना है तो वेट बढ़ाने के लिए ना मैंने प्रीमिक्स की क्वांटिटी काफ़ी बढ़ा दी। ये देखिए 380 Gram मतलब अराउंड 60 Gram प्रीमिक्स की क्वांटिटी मैंने ज़्यादा ली है। और लोफ टिन यूज़ कर रहे तो पॉसिबिलिटी थी ऊपर का काफ़ी सारा cake का पोर्शन कट करना पड़े। अब हमेशा के मेजरमेंट के हिसाब से इतने प्रीमिक्स के लिए लगभग चार बड़े चम्मच तेल डाल दिया मैंने और अराउंड वन cup पानी का इस्तेमाल करके रिबन कंसिस्टेंसी का बैटर बनाया है। मैंने आपको बोला था ना एक बार मेरे बिल्डिंग का एक छोटा बच्चा मुझे cake आंटी करके बुलाता है, तो आज की ये ऑर्डर ना उन्हीं के घर की है। उसके मम्मी पापा की एनिवर्सरी थी फिफ्टीन फेब को। पूरी स्टोरी बताती हूँ, पर पहले ना इस cake के बेसिक मेजरमेंट्स बता देती हूँ। अगारो के ओटीजी को मैंने 10 मिनट के लिए प्रीहीट के लिए रखा था, तो प्रीहीट कंप्लीट होने के बाद मैंने cake को 35 मिनट्स के लिए 180 डिग्री सेल्सियस पर रखा है बेक होने के लिए। और अब इतने cake के लिए नॉर्मली 200 Gram चॉकलेट यूज़ करती हूँ मैं Ganash के लिए, मतलब हाफ़ के जी के लिए 100 Gram, वन के जी के cake के लिए 200 Gram. तो उस हिसाब से, उसी हिसाब से मैंने 200 Gram का Ganash बना तो लिया है, पर पूरा यूज़ नहीं करूँगी cake में, क्योंकि कस्टमर ने ना cake कम मीठा बनाने को बोला था और उसमें चॉकलेट कम यूज़ करो, क्रीम कम यूज़ करो, ऐसे उनकी रिक्वायरमेंट थी। जब कस्टमर कम चॉकलेट यूज़ करने को बोले तो आप वन के जी के लिए 100 से 150 Gram चॉकलेट यूज़ कर सकते हो। फिर 100 Gram चॉकलेट के लिए वन फोर्थ cup क्रीम, इस हिसाब से जितना चॉकलेट है उतनी क्रीम डालकर मिला देना।
ये देखिए, इतना ganache बनाया है, इसमें से आधे से थोड़ा सा ज़्यादा यूज़ करके बाकी नेक्स्ट ऑर्डर में यूज़ करूँगी मैं, क्योंकि अभी लाइन में काफ़ी सारे chocolate cake के ऑर्डर्स आ ही रहे हैं, इसलिए एक्स्ट्रा ही बना कर रखा है मैंने। अब डेढ़ cup क्रीम ली है मैंने, इसे पहले थोड़ा सा लो स्पीड पर विप करेंगे, फिर स्पीड को थोड़ा सा बढ़ाकर जब ये थोड़ी सी गाढ़ी हो गई ना, तब इसमें बिल्कुल थोड़ा सा ganache डालकर मिलाया है मैंने। कम चॉकलेट बोला है ना तो हर जगह एकदम कम कम करके डाल रही हूँ मैं और एकदम बढ़िया सी लाइट चॉकलेट क्रीम बनाई है मैंने। यहाँ पर अपना स्पंज भी देखिए बहुत ही बढ़िया से बेक हुआ है। हाइट देखिए cake की कितनी अच्छी आई है और ऊपर तक ऐसे फूल कर आया है ना तो ऊपर की लेयर तो प्रॉपरली नहीं बनेगी, इसलिए थोड़ा सा हिस्सा हम हटा ही देते हैं। और अब इसके ना आप चार या छः लेयर्स कर सकते हो। मैंने चार ही की है क्योंकि क्रीम की क्वांटिटी हमें कम रखनी है तो लेयर जितनी कम रखेंगे क्रीम उतनी कम यूज़ होगी। स्पंज की तीन लेयर्स बनेगी तो क्रीम की भी तीन लेयर बनेगी, स्पंज की अगर दो लेयर बनेगी तो क्रीम की भी दो लेयर बनेगी, इसलिए आज दो ही लेयर्स बनाएंगे। अब बोर्ड पर मैंने थोड़ी सी क्रीम लगाकर इसमें से दो लेयर्स को ऐसे साइड बाय साइड अरेंज किया है स्क्वायर शेप बनाने के लिए। एक्चुअली cake की एक साइड सात है और दूसरी साढ़े सात है, तो एग्जैक्ट स्क्वायर नहीं है, पर आधे Inch के लिए इधर उधर कट करने की मुझे ज़रूरत नहीं लगी। मैंने सोचा अब जो है क्रीम से ही मैनेज करेंगे। हाँ, और उन्होंने चीनी भी कम डालो बोला था, थोड़ा कम मीठा cake बनाओ बोला था। अब प्रीमिक्स में तो चीनी मैं कम नहीं कर सकती, तो इस शुगर सिरप में ही ना हमेशा जितनी चीनी मैं डालती हूँ उससे थोड़ी सी कम डाली है। हाँ, तो मैं बता रही थी ये cake ना उस छोटू के मम्मी पापा के एनिवर्सरी के लिए था और उन्होंने ऑर्डर एक वीक पहले ही देखकर रखी थी, क्योंकि उन्होंने बोला था एनिवर्सरी के दिन वो घर पर नहीं रहेगी, तो जो भी होगा घर में कोई भी गेस्ट होगा तो उनके भी हाथ में cake दे देना आप। ऐसा इसलिए कि फिफ्टीन को उनकी एनिवर्सरी थी और थर्टीन को उनकी ड्यू डेट थी। उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट होना था क्योंकि उनके घर कोई छोटा मेहमान आने वाला था, तो हॉस्पिटल में ही एनिवर्सरी के cake कटिंग का प्लान था। पहले उन्होंने हाफ के जी का ही cake बोला था, पर हॉस्पिटल में cake काटना था तो डॉक्टर्स, वहाँ पर इतनी सारी नर्सेस रहेगी, इसलिए उन्होंने ना ऑर्डर हाफ के जी से 1Kg की कर दी। टीन का जब मुझे प्रॉब्लम हुआ था, टीन नहीं मिल रहा था, तो मैंने डिज़ाइन चेंज करके थोड़ा सा टॉल cake जैसा बनाने का सोचा था, पर कस्टमर से बात ही नहीं हो पाई, इस, इसलिए मैंने जो डिज़ाइन फाइनल हुई थी ना उसी पर ही काम करना शुरू किया। आपने देखा होगा नॉर्मली मैं जितना चॉकलेट डालती हूँ उससे कम ही डाला है, क्योंकि उनको कम मीठा कम चॉकलेट वाला cake चाहिए। ये थ्रू आउट the process मैंने याद रखा था। पर cake के बाहर के फिनिशिंग के लिए ना ज़्यादा क्रीम लगानी ही पड़ती है, क्योंकि फिनिशिंग अच्छे से होना भी तो ज़रूरी है, cake अच्छा भी तो दिखना चाहिए। और राउंड cake का भी ठीक है, पर स्क्वायर cake के लिए, रेक्टेंगल cake के लिए, इनमें तो फिनिशिंग में थोड़ा एक्स्ट्रा एफर्ट्स, थोड़ी एक्स्ट्रा क्रीम लगती है। इसलिए जनरली राउंड cake के लिए मेरे जो चार्जेस है ना उसमें अराउंड हंड्रेड टू हंड्रेड रुपीज़ में स्क्वायर या रेक्टेंगल cake के लिए एक्स्ट्रा चार्ज करती हूँ। आजकल काफ़ी कस्टमर बिना कम किए जो बोले वो चार्जेस दे देते हैं, इन्होंने भी दिया, ऐसे हुआ तो फिर टेंशन नहीं रहता। अब देखते हो ना एक सिंपल सा cake बनाने के लिए कितने एफर्ट्स लगते हैं, कितने बर्तन निकालने पड़ते हैं। स्पंज बेक करो, क्रीम बनाओ, ganache बनाओ, शुगर सिरप बनाओ, इतने सारे बर्तन निकालो, पाइपिंग बैग्स, Nozzles, cake का डेकोरेशन का सामान। cake बनाने के बाद ना cake से ज़्यादा तो किचन की ही हालत देखने लायक होती है। उसके बाद अगर 500 के cake में कस्टमर 50 रुपीज़ कम करने को बोले तो क्या करे <laughs> समझ में नहीं आता। इलेक्ट्रिशियन, प्लम्बर किसी को भी आप घर बुलाओ, यहाँ वहाँ थोड़ा सा चेक करो तो पाँच मिनट में 500 रुपीज़ वो भी लोग लेते हैं। और दो घंटों के मेहनत के बाद अगर 500 रुपीज़ बोलो तो लोगों को ज़्यादा लगता है कभी कभी। मेरे तो बेसिक cake का रेट 350 है, आप सोचो ना सारे इंग्रेडिएंट्स का खर्चा निकालने के बाद इसमें क्या मार्जिन मिलेगी। इसलिए ना होम बेकर्स के cake को ना दोस्तों कभी भी अंडर एस्टिमेट ना करना। हर एक ऑर्डर के हिसाब से 350 या 400 में भी बिल्कुल कस्टमाइज़ cake मिलता है आपको। मैंने तो अभी लास्ट वीक में हाफ हाफ के जी के cake के लिए भी इतने प्यारे प्यारे कस्टमाइज़ cake बना कर दिए हैं ना, वो भी आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। ये देखिए कैमरा को देख रही थी तो ये मेरा फ्लावर गिर गया यहाँ पर हाथों से, तो cake पर मैंने ये दूसरा फ्लावर बनाकर लगाया है। अंदर तो क्रीम में चॉकलेट उन्होंने कम डालने को बोला था, पर हाँ डिज़ाइन हमने जो देखी थी ना उस पर बहुत सारे चॉकलेट लगाए हुए थे, तो मैंने भी ऊपर KitKat shots, homemade chocolate garnish और बाद में तो फरेरो रोशर भी लगाया है। फ़ोटो वाले cake में स्ट्रॉबेरीज़ भी यूज़ किए थे ऊपर, पर उन्होंने फ्रूट्स लगाने को मना किया था, तो रेड कलर के लिए ना मैंने यहाँ पर कुछ चेरीज़ लगा दी है। उनके बेटे को फ्रूट्स, स्ट्रॉबेरीज़ बहुत कम पसंद है, चॉकलेट उसे बहुत अच्छे लगते हैं। फाइनली इस पर और थोड़ा सा ब्लैक कलर ऐड करने का मेरा मन हुआ, तो ये आलमंड वाले कुछ चॉकलेट गार्निश भी मैंने लगा दिए हैं। तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये cake कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताना। मैं, मैंने तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा बनाने की कोशिश की है। अब पूरा cake होने के बाद ना इसका वेट मैंने चेक किया, यहाँ पर आप देख सकते हो ट्वेल्व हंड्रेड Gram है इसका वेट। इसमें बोर्ड का सेवेंटी Gram होता है, मतलब अराउंड इलेवन हंड्रेड Gram से ज़्यादा ही है ये। cake लेकर जब मैं उनके घर गई ना तो उनका बेटा भी था वहाँ पर, और cake को देखते से ही उसके ऊपर के चॉकलेट निकालने का उसका मन हो रहा था। पापा ने रोका इसलिए cake हॉस्पिटल तक सही सलामत पहुँच गया। पर जब कस्टमर cake देखकर खुश होते हैं ना तो बहुत अच्छा लगता है। तो दोस्तों आपको ये cake कैसा लगा कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताना। तो वीडियो को लाइक और शेयर भी कर देना। अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबाना, जिससे आपको मेरे नए वीडियो के बारे में सबसे पहले पता चले। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Bye and take care.